Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mahavitaran Bharti 2019, 2020 और 2021 के रिज़ल्ट और मेरिट लिस्ट के बारे में कि आपकी जो है विद्युत सहायक की रिज़ल्ट और मेरिट लिस्ट कब तक आ जाएगी। जैसा कि दोस्तों, रिज़ल्ट से जुड़ी हुई एक अपडेट आ रही है, एक नोटिस आ रही है और उस नोटिस में क्या लिखा हुआ है, क्या कहा गया है हमारी upkendra sahayak और vidyut sahayak भर्ती की प्रक्रिया को लेकर पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में दे दूंगा। और दोस्तों, काफ़ी लोगों का ये भी कमेंट आता है कि सर ये जो इमेज क्लियर नहीं है, इसकी जो है लिंक हमें दे दीजिए या इस लेटर को, इस नोटिस को पूरा आप स्टेप बाय स्टेप डिफाइन करिए। क्योंकि दोस्तों डिफाइन तो दोस्तों करने में वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी और आप प्रॉपरली पूरी वीडियोस देखते नहीं हैं, आधे पे आपको जो अपडेट मिल जाती है उसके बाद छोड़ देते हैं। तो इसलिए दोस्तों उतनी वीडियो लंबी बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप खुद से उस नोटिस को पढ़ लीजिए और उस नोटिस में पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि आपकी रिज़ल्ट कब तक आ जाएगी या कब तक आएगी, उसकी प्रक्रिया को लेकर पूरी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप दी हुई है। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि आज से 10-12 दिन पहले जो है प्रकाश जी ने प्रकाशगढ़ में MSEDCL कर्मचारी उनके ऑफिस के सामने एक महा आंदोलन किया था। और जैसा कि वो आंदोलन 4 जनवरी 2021 को किया था, प्रकाशगढ़ में किया गया था और MSEDCL के ऑफिस के सामने किया गया था। तो दोस्तों जो MSEDCL के कर्मचारी हैं उन्होंने यह कहा था कि 15 दिनों के अंदर जो है vidyut sahayak की रिज़ल्ट जारी कर दी जाएगी। पर दोस्तों अगर उन्होंने 4 तारीख को आंदोलन किया था तो 15 दिन मिलाकर आपकी जो है रिज़ल्ट 19 जनवरी 2021 को जारी कर देनी चाहिए थी। और दोस्तों आज हो गए हैं 20 जनवरी 2021 हो गया, पर दोस्तों रिज़ल्ट से जुड़ी हुई कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है MSEDCL के वेबसाइट पर या MSEDCL के कर्मचारी या ऊर्जा मंत्री नितिन राउत के तरफ से कोई अपडेट नहीं आई है। तो पूरी अपडेट हम बताएंगे कि क्या आपकी रिज़ल्ट आएगी, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से एक पोल भी कराया गया था और उस पोल में कैंडिडेट का क्या मानना था रिज़ल्ट से जुड़ी हुई को कि क्या रिज़ल्ट आएगी कि नहीं आएगी, तो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। तो दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों एक नोटिस भी आ रहा है और उस नोटिस में क्या कहा गया है हम आपको वो नोटिस भी दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि महावितरण की अगर कोई भी अपडेट आती है तो सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर किया जाता है। तो कैंडिडेट बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि इसकी रिज़ल्ट कब आएगी, इसकी भर्ती कब आएगी और इसकी ज्वाइनिंग कब होगी, हमें ज्वाइनिंग कब तक मिलेगी, मिलेगी कि नहीं मिलेगी। इसको लेकर कैंडिडेट को बहुत इस बात को लेकर टेंशन है या कन्फ्यूज़न है कि क्या भर्ती कैंसिल हो चुकी है या या कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड कैंडिडेट ही को रख लिया गया है। जैसा कि दोस्तों मैंने फेसबुक पेज पे, फेसबुक ग्रुप पर मैंने देख रहा था कि जो दो तीन दिन से देख रहा था कि जो कैंडिडेट हैं उसको रिजल्ट लेकर काफ़ी खुश थे, पर कभी कैंडिडेट का कहना है कि अब ये जो हमारी भर्ती है वो आएगी ही नहीं, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड कैंडिडेट है उसे ही रेगुलर परमानेंट करा दिया गया है, इसलिए इस भर्ती की प्रक्रिया में इतनी टाइम लग रही है। दोस्तों क्या कारण है कि इसकी वजह से, पहले तो दोस्तों बहुत सारे कारण निकल के आए कि हमारे ऊर्जा मंत्री नियुक्त नहीं है, मराठा आरक्षण आया, इसको लेकर तब भी दोस्तों सब कुछ होने के बाद भी अभी तक इसकी रिज़ल्ट की कोई अपडेट नहीं है। और दोस्तों आपको पता है कि हाल फिलहाल अभी जो ऊर्जा मंत्री ने उन्होंने एक बैठक की थी, एक मीटिंग की थी कि महाराष्ट्र बिजली विभाग में जितनी भर्तियां हैं उसे जल्द से जल्द पूरा किया जाए, और उनकी भी एक हफ्ता हो चुकी है और उन्हें उम्मीद दिलाया था, उम्मीद यही दिलाया था कि भर्ती आगे बढ़ेगी, पर दोस्तों क्या अभी तक उनका कोई ट्वीट नहीं आया है इसको लेकर कि भर्ती कब आगे बढ़ेगी, क्या अब कितना साल और रुकना पड़ेगा। जैसे कि कैंडिडेट दो साल से रुके हुए हैं, अब क्या उनकी क्या पाँच साल लेंगे या दस साल लेंगे इस भर्ती को पूरा करने में। कैंडिडेट उसके लिए भी आशा लगा के बैठे हैं। अगर भर्ती कैंसिल हो चुकी है तो क्लियर कर दीजिए कि कैंडिडेट अगर दूसरी जगह पर जाना चाहते हैं या तैयारी करना चाहते हैं तो अपनी तैयारी करेंगे, क्योंकि दोस्तों इस भर्ती के सहारे कितने कैंडिडेट बैठे हुए हैं कि इसकी रिज़ल्ट अब आएगी। इसको लेकर कहाँ कहाँ से दूर दूर से कैंडिडेट आंदोलन करने आ रहे हैं कि बस कि इसकी रिज़ल्ट से जल्द जारी हो जाए, हम अपनी परिणाम देख लें, हम अपनी नंबर देख लें, क्या हमारी सिलेक्शन होगी कि नहीं होगी इसको लेकर। तो दोस्तों अभी तक ऐसा कोई अपडेट नहीं आ रहा है कि अभी तक किया जाएगा। जैसा कि दोस्तों प्रकाश जी ने फिर से कहा था कि अगर पंद्रह दिन के अंदर M S C D C L के कर्मचारी अगर रिज़ल्ट नहीं निकालते हैं तो इसको लेकर हम फिर से आंदोलन करेंगे और वो आंदोलन महा आंदोलन होगा, क्योंकि दोस्तों उस बार उनका कहना था कि result declare करा के ही इस आंदोलन को ख़त्म किया जाएगा, क्योंकि दोस्तों मीडिया रिपोर्ट मानिए तो ये अपडेट आ रही थी। क्योंकि दोस्तों अभी तक तो M S C D C L के वेबसाइट पर कोई अपडेट नहीं आया है। दोस्तों कोई भी आंदोलन हो वो सिर्फ एक हमें उम्मीद दे देते हैं कि पंद्रह दिनों के अंदर रिजल्ट आ जाएगा, दस दिनों के अंदर रिजल्ट आएगा। ऐसी कितनी आंदोलन दो साल के अंदर हुई, कैंडिडेट ने की, काफ़ी लोगों ने की, इनको नोटिस दिया, इनको पत्र दिया, पर दोस्तों इस भर्ती प्रक्रिया को अभी तक पूरा नहीं किया। लगभग दो साल से पूरे हो चुके हैं भर्ती, दो साल होने जा रही है, दो साल से ऊपर ही हो चुका होगा, पर दोस्तों अभी तक इसकी कोई अपडेट नहीं आई, कोई खबर नहीं आई इसको लेकर।
कैंडिडेट बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि आज जो है M S C D C L के ऑफिशियल वेबसाइट पर हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा, हमें मेरिट लिस्ट देखने को मिलेगा। पर दोस्तों अभी तक इसको लेकर कोई अपडेट नहीं आई है। क्या ऊर्जा मंत्री के मन में है या क्या वो इस भर्ती के प्रक्रिया को पूरा करना चाहते हैं या कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड कैंडिडेट ही को रखना चाहते हैं, तो वो भी तो एक बार क्लियर कम से कम कर दे कैंडिडेट, उसको लेकर भी तो संतुष्ट हो जाएं कि वो जो है हमारी इस भर्ती है ये रद्द हो चुकी है। अब इस भर्ती की ना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, ना मेरिट लिस्ट आएगी, ना रिजल्ट आएगी। क्यों दोस्तों इतना दूर दूर से आप लोग कैंडिडेट परेशान रह रहे हैं, बार बार ट्वीट कर रहे हैं। उनकी हर एक ट्वीट पे मैंने देखा है कैंडिडेट करते हैं कि विद्युत सहायक की रिजल्ट सर कब आएगी, मेरिट लिस्ट कब आएगी और इसे कितना दिन और लगेगा आने में। अगर आप कैंडिडेट भी बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाए हुए हैं कि इसकी रिजल्ट आ जाए, पर दोस्तों M S C D C L कर्मचारी और ऊर्जा मंत्री इस भर्ती को निकालने के प्रोसेस को आगे ही नहीं बढ़ाना चाहते हैं, तो इसलिए दोस्तों ये भर्ती अभी तक अटकी हुई है। दोस्तों उनके हाथ में ये भर्ती है। आप जैसा कि दोस्तों अभी उन्होंने कुछ दिन पहले ही एक ट्वीट किया था कि जो है हमने 8500 नई वैकेंसी निकाल रही है और जो है सरकार है वो वैकेंसी छीन रही है। पर दोस्तों वो 8500 वैकेंसी कहाँ है, अभी तक तो उसके लिए कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी हुआ। सिर्फ एक मीटिंग के बाद में माध्यम से कह दिया गया कि हम नया नौकरी निकाल रहे हैं, upkendra sahayak और vidyut sahayak की भर्ती को भी हम जल्द से जल्द क्लियर कर देंगे। पर दोस्तों लगभग छः महीना हो गया उसको बात की, अभी तक ना वो 8500 की नई वैकेंसी आई, ना हमारी upkendra sahayak ना vidyut sahayak की भर्ती क्लियर हुई। तो दोस्तों इनको क्या मन में है अब तो ये जाने, क्योंकि दोस्तों अभी तक उनके हाथ में है, निकालना रहा था तो वो एक दिन के अंदर भी निकाल के आपको दे सकते हैं रिजल्ट। पर दोस्तों किस वजह से, किस कारण से इस भर्ती को रोका गया है, अभी तक इसको लेकर कोई अपडेट नहीं आ रहा है। सिर्फ कैंडिडेट और जो अधिकारी हैं वो सिर्फ आंदोलन कर रहे हैं और आंदोलन करने के बाद जो है M S C D C L कर्मचारी जो कह रहे हैं कि इस 10 दिन के आ जाएगी, 5 दिन के अंदर आएगी, एक दिन के अंदर आ जाएगी, पर दोस्तों रिजल्ट नहीं आ रही है। तो दोस्तों यही अपडेट थी जो हमने आपको दे दिया, क्योंकि आज दोस्तों मैंने भी वेबसाइट बहुत बार विजिट किया तभी रिजल्ट की कोई अपडेट नहीं थी, कोई नोटिस नहीं थी, कोई अपडेट नहीं थी। तो इसीलिए दोस्तों आपकी ये वीडियो बनाना बहुत ही ज़रूरी था, क्योंकि दोस्तों 15 दिन का उन्होंने वादा करके भी वो अपने वादे से बार बार मुकर जाते हैं, वो बार बार हमें झूठा दिलासा देते हैं पर रिज़ल्ट नहीं देते हैं। तो दोस्तों यही अपडेट जो आ रही थी हमने आपको दे दिया। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि कैंडिडेट को इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, उन्हें भी पता चलना चाहिए कि M S C D C L के जो कर्मचारी हैं वो हमारे साथ, वो कैंडिडेट के साथ कितनी बड़ी विश्वासघात करते हैं। 15 दिन का के 16 दिन होने जा रहे हैं, पर दोस्तों अभी तक रिजल्ट की कोई उम्मीद नहीं है। तो यही अपडेट आ रही थी जो हमने दे दिया। अगर और कोई भी अपडेट आएगी तो हमारे चैनल के माध्यम से आप तक सबसे पहले शेयर किया जाएगा, क्योंकि दोस्तों अगर कोई भी छोटी या बड़ी अपडेट आती है, चाहे वो ऑफिशियल हो चाहे वो अनऑफिशियल अपडेट हो, हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक जरूर शेयर किया जाता है। तो अगर और कोई अपडेट आएगी आपकी upkendra sahayak vidyut sahayak से तो हम आप तक जरूर शेयर करते रहेंगे, क्योंकि दोस्तों आपको हमने काफ़ी दिनों से upkendra sahayak और vidyut sahayak की हर छोटी या बड़ी अपडेट दी है। तो अगर और कोई भी अपडेट आएगी तो जरूर शेयर किया जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।